दोस्तों इंडियन रेलवे में आर्पी एफ एसाई कैसे बने जानेंगे इस वीडियो में पुरा कम्प्लीट इन्फॉर्मेशन हम इस वीडियो में आपको देने वाले हैं लगबग आप लोगों की दोस्तों 14,000 के आसपास आपकी वेकेंसी है जो की आपकी आर्पी एफ सब इंस्पेक्टर के लिए आने वाली है तो ऐसे में जानना बहुत जरूरी है कि आर्पी एफ एसाई बनने के लिए क्या क्या प्रोसेस होती है कैसे आप आर्पी एफ एसाई बन सकते हैं फिजिकल का क्या क्राइटिरिया रहता है और लाइन एक्जाम कैसे होता है सारी बातों के बारे में जानकारी आज के इस वीडियो के माध्यम से हम देने वाले हैं तो इसकी जो वेकेंसी निकलती है ना आर पी अफ की ये रेलवे में कॉंस्टेबल या SI सबिंस्पेक्टर के नाम से आती है यहां पर मैं आपको बता दो कि टोटल आप लोग की वेकेंसी 14,000 के आसपास है जिसमें मेल और फीमेल कैंडिडेट दोनों लोग अप्लाई कर सकते हैं मतलब कि आर पी अफ हैसाई में मेल भी अप्लाई कर सकते हैं और फीमेल भी अप्लाई कर सकते हैं इसकी वेकेंसी RRB के द्वारा निकाली जाती है और अप्लाई मोड इसका ओनलाइन होता है मतलब जब वेकेंसी आती है तो आप इसमें ओनलाइन फॉर्म भर सकते हैं RPFSI का पेपर दे सकते हैं सबसे important है यह जानना की कौन-कौन लोग apply कर सकते हैं तो इसमें apply का एक ही सर्थ है कि आप जो है all India के candidate है मतलब अगर आप इंडिया में हैं भारत के नागरिक हैं तो आप इस आवेदन को भर सकते हैं selection process में यहाँ पे आपका CBT exam भी होता है उसके बार आपका medical test होता है उसके पहले भी आपका physical test भी होता है तब जाकर document verification और अगर आपका नाम final merit list में आता है तो आपको जो है नौकरी दी जाती है तो सबसे पहली बात दोस्तों हम करें अगर आपके के यहाँ पे paper कैसे होते हैं तो सबसे पहली बात आप समझेए कि सबसे पहला जो process होता है RPF SI बनने का उसमें सबसे पहला portion होता है आप लोगों का CBT paper का ठीक है यहाँ पे आपका computer based test होता है जिसमें आप लोगों के तीन विसे से question पूछे जाते हैं पहला अभी से होता है आपका arithmetic दूसरा होता है आपका general intelligence and reasoning और थड़ आपका होता है general awareness तो सबसे पहली बात आपको जाना है कि इन तीनों में से कितने कितने questions आते हैं तो आपके 35 questions पूछे जाएंगे आपके arithmetic के मतला mathematics से आपके 35 questions पूछे जाएंगे और इसके लिए आपको 35 नमबर दिया जाता है इसके अलावा general intelligence and reasoning से 35 questions होते हैं जिसके लिए आपको 35 नमबर मिलते हैं जिनरल awareness से आपके जो है ये 50 नमबर के questions होते हैं और total question भी 50 होते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि total आप लोग के पास 35, 35 और 50 करके 120 question टोटल आप से पूछे जाते हैं और इस 120 question के लिए आप लोगों को 120 से नमबर allot किया जाता है मतलब कि प्रते question के लिए आपका एक नमबर आपको मिलता है दोस्तो इस परिक्षा में आपकी minus marking भी होती है मतलब कि अगर आप गलत करते हैं प्रस्टनों को तो ऐसे में आपकी one by third की minus marking आप लोग को आरपी FSI के exam में देखने को मिलती है काफी अच्छे खासे संख्या में आपकी vacancy निकलती है और educational qualification के बारे में अगर हम बात कर लें और अगर हम आपके उम्र सीमा के बारे में बात कर लें तो सबसे पहले आपको मैं बताता हूँ education qualification क्या चाहिए आरपी FSI बनने के लिए सबसे पहले आपको जो है 10th पास होना चाहिए 10th के बाद आपके पास intermediate की भी डिगरी होनी चाहिए और उसके बाद आपको graduation भी होना चाहिए मतलब कि जितने graduate candidate है वही लोग आरपी FSI का form भरते है graduation इसमें most है जो कि आप लोगों के लिए जरूरी है बिना graduation के आप इसके form को नहीं फिल कर सकते इसके minimum और maximum age की बात करें दोस्तों तो minimum age जो होता है इसका आरपी FSI का ये होता है आपका 18 वर्स और maximum जो age होता है इसमें होता है आपका 25 वर्स ठीक है 18 वर्स से लेकर के 25 वर्स तक आप इसका form भर सकते हैं लेकिन अगर आप OBC के candidate है या SC के candidate है या ST के candidate है तो आपको जो है उम्र सीमा में छूट मिलती है मतलब OBC से है तो भी आपको छूट मिलेगी SC, ST से है तो भी आप लोगों को नियमानुसार छूट मिलेगी अब बात करते है दोस्तों सबसे जादा जो important है कि RPFSI के salary कितनी होती है और क्या क्या चीज़े आपको मिलती है ठीक है तो मैं सबसे पहले बताओ अगर आपको RPFSI की salary के बारे में तो starting salary जो होती है RPFSI की ये 21,700 रुपए से लेकर के और 35,700 रुपए तक आपकी salary होती है इसके अलावा रेलवे के तरफ से मिलने वाली तमाम सुविधाएं आपको दी जाती है और HR A, TA, DA वगरा सब कुछ मिला करके लगबग आपकी salary 45,000 रुपए से लेकर के और 55,000 रुपए तक के बीच में बन जाती है तो ये राज उस तो आपका salary structure is limited educational qualification exam pattern और application mode सबसे जादा जरूरी ये है कि आपको जानना कि क्या लिखित परिक्षा के बाद आपकी physical efficiency test होती है तो बिलकुल यहाँ पे मैं आपको बता हूँ RPF SI में आपको physical efficiency test भी देना पड़ता है जिसमें आपका दौड होता है साड़े छे मिनिट में आपको solo smiter की दौर और यहाँ पे मैं आपको बता हूँ महिलाओं को 4 मिनिट में 800 मिटर की दौर पूरी करने पड़ती है ठीक है इसके अलावा 3 feet 9 inch पूरसों को high jump इसके लाव महिलाओं को 3 feet की jump पूरी करने पड़ती है जिसके लिए आपको जो है सिर्फ 2 chance मिलते हैं long jump की बात करें तो long jump में पूरस कैंडिडेट को 12 feet और महिला कैंडिडेट को 9 feet की jump लगानी पड़ती है तो ऐसा रहता है आपका physical fit इसके बाद दोस्तों आपको physical measurement test को पास करना पड़ता है जिसमें जनरल पूरसों की जो height होनी चाहिए वो आप लोकी 165 cm होनी चाहिए और chest आपका 80 cm होना चाहिए इसके अलावा SC वा ST पूरसों की height 160 cm और chest 76.10 cm होना चाहिए इसके अलावा chest में 5 cm का फैलाओ भी आना चाहिए महिला काटेगरी की बात करें तो महिला जनरल काटेगरी की महिलाओं के लिए 167 cm की height और SC ST काटेगरी की महिलाओं को लिए 152 cm की height आपका होना चाहिए तो लास्ट में जब आप physical measurement test को भी पास कर लेते हैं तो उसके बाद आपका जो है document verification होता है और document verification की प्रक्रिया के बाद लास्ट में आपकी final merit निकलती है final merit list में अगर आपका नाम होता है तब आप RPSI बन सकते हैं और आप सरकारी सिवाओं में जा सकते हैं वीडियो कैसे लगा दोस्तों आप comment करके जरूर बताईएगा